हाँ तो बालक और बालिका सभी को नमस्कार। और आज का टॉपिक जो अपन लेके आए हैं वो है कि ट्वेल्थ के बाद जो भी कोर्स है, और वो कोर्स किस किस के अंदर अपन बात करेंगे, COMMERCE की करेंगे, बायो की करेंगे, मैथ की करेंगे, AGRICULTURE की करेंगे, और आर्ट्स सब्जेक्ट के बाद में ट्वेल्थ का जो बच्चा है वो क्या क्या कोर्स कर सकता है, अपनी कॉलेज के अंदर कौन कौन से कोर्स उसको करने को मिलेंगे, ये सारी बातें इसमें बताने वाला हूं। और एक टेंथ का बच्चा क्या करना चाहता है, कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहता है, वो भी बच्चा यहां से देख के अपनी डिसाइड कर सकता है कि मुझे क्या क्या सिलेबस लेना है, इलेवेंथ क्लास में मुझे क्या करना चाहिए ताकि मैं क्या कर पाऊंगा। तो ये सारी बातें अपन करेंगे। और जो ट्वेल्थ पास बच्चे हैं वो भी सोच सकता है कि भैया मैं किस में जाना है। जैसे मान लो कोई भी एग्जाम्पल देख लेते हैं अपन, बायो का कोई बच्चा है तो वो क्या क्या कर सकता है, वो ऑप्शन अपने यहाँ पे डाल रखे हैं। मैथ के बच्चे के लिए क्या क्या कोर्सेज होते हैं वो अपन डाल रखे हैं। AGRICULTURE के लिए क्या क्या है वो अपन बता रखे हैं। और एक आर्ट्स का जो बच्चा है वो क्या क्या कर सकता है वो भी अपन बता रखे, ठीक है। और COMMERCE के लिए क्या क्या ऑप्शन होते हैं वो भी अपन देख रखे हैं। तो कोई भी बच्चा अगर या तो टेंथ क्लास का हो या ट्वेल्थ क्लास का हो तो वो देख के अपना लगा सकता है कि मुझे कहाँ जाना है और क्या करना पड़ेगा उसके लिए। तो सबसे पहले अपन साइंस वाले सब्जेक्ट की बात कर लेते हैं कि साइंस का कौन सा सब्जेक्ट लेने पे क्या क्या कोर्स अवेलेबल होते हैं। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं बायो की। अगर ट्वेल्थ क्लास कंप्लीट हो चुकी है बायो से तो पहला बच्चा क्या सोचता है, नीट की सोचता है। तो ये आपके पास एमबीबीएस है आपका नीट, उसके बाद में आप एक नर्सिंग कर सकते हो। नर्सिंग में बीएससी नर्सिंग होता है, जीएनएम होता है और एएनएम होता है इसके अंदर। उसके बाद में अगर आप देखो तो दूसरा तीसरा कोर्स आता है आपका बीडीएस का आता है। उसके बाद में आयुर्वेद आता है और इसमें है BAMS का होता है। अगर अगला कोर्स की बात करें तो बी फार्मा होता है, डी फार्मा होता है और डीएमएलटी होता है। इसके बाद अगर आप देखो तो बीएससी बीएड होता है और बीएससी के साथ अगर आप यूपीएससी की एग्जाम देना चाहते हो, सिविल सर्विस में अगर आप जाना चाहते हो तो पहले बीएससी और उसके बाद में यूपीएससी की तैयारी कर सकते हो आप, या ये दोनों साथ भी चलते रहते हैं, आप इधर तैयारी करते रहो उधर बीएससी आपकी होती रहती है। यूपीएससी आप इनके साथ भी दे सकते हो, जैसे एमबीबीएस के बाद में भी, नर्सिंग के बाद में भी, बीएड बीडीएस के बाद में भी आप दे सकते हो, बी फार्मा के बाद ये डिप्लोमा होता है ना, तो ये वाला, बल्कि ये आपकी क्या है, बैचलर डिग्री है। और आपका BAMS इसके बाद में भी आप यूपीएससी की दे सकते हो। अगला है देखो मैथ, और मैथ में कौन कौन से कोर्स है, तो पहला है आईआईटी है, जेई है, उसके बाद में बीसीए है और बीएससी बीएड है, एनडीए के अंदर आप इसके अंदर जा सकते हो, बी फार्मा है, डी फार्मा है, और वही अब वापिस आ गया अपना यूपीएससी सिविल सर्विस अगर आप कर सकना चाहते हो तो कर सकते हो।
उसके बाद में अपना आता है AGRICULTURE का। AGRICULTURE के अंदर दो एग्जाम लगती है ट्वेल्थ के बाद में, आईसीएआर, इसका मतलब है Indian counselling of agriculture research. जितनी भी कॉलेज है AGRICULTURE की वो अपन को आईसीआर की एग्जाम के बाद में अपन को मिलती है और बहुत अच्छी जी कॉलेज है। उसके बाद में अदर अलग-अलग स्टेट से एक एग्जाम लगती है, जैसे अपनी राजस्थान की बात करें तो राजस्थान पे कौन सा लगता है, जेट लगता है। सारे स्टेट की अलग-अलग एग्जाम होती है, स्टेट वाइज एग्जाम होती है। इनमें सर क्या-क्या कोर्स मिलता है, तो AGRICULTURE होता है, हॉर्टिकल्चर होता है, पी सीरीज होता है, सेरिकल्चर होता है, बायोटेक्नोलॉजी होता है, AGRICULTURE इंजीनियरिंग होता है, डेयरी टेक्नोलॉजी होता है और फूड टेक्नोलॉजी होते हैं। ये AGRICULTURE के कोर्स है जो ट्वेल्थ के बाद में बच्चा कर सकता है। अगर अपने स्टेट में रहना चाहता है, स्टेट की कॉलेज लेना चाहता है तो आप अच्छे से दो जेट, राजस्थान की बात कर रहे हैं अपन। और अगर आप सेंट्रल लेवल की जितनी भी कॉलेज अगर लेना चाहते हो तो उसके लिए आपका लगता है Indian counselling of agriculture research के नाम से एग्जाम लगता है आईसीआर, तो आप वो दे सकते हो। आ, अभी जो लग रहा है ये सीयूईटी के साथ इसका कॉमन टेस्ट होता है, वो इस टेस्ट की अपन बात कर रहे हैं। अगला है सर आर्ट्स का बच्चा क्या कर सकता है, तो देखो आर्ट्स में क्या क्या है, बीए है, बीएड है और बीए बीएड है, इसके साथ में बीएसटीसी है, बीए एलएलबी है, बीसीए है, आईटीआई है, बीबीए है और सिविल सर्विस वाला इसके अंदर भी दे सकता है। ये ब-, ये जो होता है ये, ये कोर्स करने के बाद में भी आप दे सकते हो डिग्री आने। तो AGRICULTURE वाला यूपीएससी के अंदर जाना चाहता है तो आराम से जा सकता है ना, कोई भी बच्चा दे सकता है। इसके बाद में अपन COMMERCE की बात कर लेते हैं। COMMERCE में क्या क्या है देखो, बीबीए है, बीकॉम है, बीसीए है, बी वॉक है, बीबीए और एलएलबी हो सकता है, सीए फाउंडेशन हो सकता है और सीएस फाउंडेशन कर सकता है बच्चा। तो ये कोर्स हैं जो टॉप कोर्स होते हैं, COMMERCE के हैं, बायो के हैं, मैथ के हैं, AGRICULTURE के और आर्ट्स के हैं। ये सारे कोर्स की अपन बात करी। अब सर इसके अंदर क्या-क्या कोर्सेज में होता है, जैसे अगर अपन नीट की बात करते हैं तो नीट कितना साल का भैया, एमबीबीएस का कोर्स होता है, आपको डॉक्टर डिग्री इसके अंदर मिलती है, BSc नर्सिंग में आपको नर्स की डिग्री मिलती है और इसमें डेंटिस्ट की आपको मिलती है, आयुर्वेदा का होता है, ये भी फार्मा जो भी आपके फार्मेसी का काम होता है, ये डिप्लोमा कोर्सेज होता है। बीएमएलटी आपको लेब, लेब के जितने भी काम होते हैं वो यहाँ देखने को मिलेंगे। बीएससी बीएड करना, कोई टीचर वगैरह बनना चाहता है तो आपके लिए ये ऑप्शन है। अगर सिविल सर्विस में जाता है तो नॉर्मली बीएससी करो, उसके बाद में यूपीएससी का इसके साथ भी आप कर सकते हो यूपीएससी, ऐसी कोई दिक्कत नहीं। अगला बात करता है सर ये इनके लिए एलएलबी का ऑप्शन नहीं होता है कि, तो एलएलबी इनके लिए भी होता है, मैथ वाला भी जा सकता है बीए एलएलबी या बीएससी एलएलबी, और बायो वाला भी कर सकता है बीए एलएलबी, तो ये सब के लिए हो सकता है। COMMERCE वाला बच्चा भी कर सकता है, और COMMERCE वाले के लिए तो अपन ने बोल भी रखा है यहाँ पर।
रहा या ना? अगली बात करते हैं अपन, देखो मैथ के लिए, मैथ के लिए अपन टॉप की एग्जाम अपन बात करते हैं कोर्स की, तो आईआईटी होता है, जेई होता है, बीसीए होता है, बीएससी बीएड होता है, एनडीए अपन बोला, बी फार्मा अपन बोला, डी फार्मा बोला और यूपीएससी के बारे में अपन ने बताया। अगला अगर AGRICULTURE की बात करें तो दो एग्जाम अब अपन को देनी पड़ती है अगर गवर्नमेंट कॉलेज लेनी होती हो, बल्कि इसकी प्राइवेट कॉलेज भी बहुत सारी है तो अपन उधर भी जा सकते हैं। क्या क्या कोर्स थे तो अपन ने बताया, AGRICULTURE BSc AGRICULTURE है, बीएससी हॉर्टिकल्चर है, फिशरीज है, सेरीकल्चर है, बायोटेक्नोलॉजी है, AGRICULTURE इंजीनियरिंग है, डेयरी टेक्नोलॉजी है, फूड टेक्नोलॉजी है, ये अपन ने बात करा। अगर आर्ट्स की बात करें सर, आर्ट्स वाला बच्चा क्या करे तो उसे भैया अब देखो सबसे पहले बीए बीएड, बीए बीएड, बीएसटीसी अगर इसकी बात करें, बीए एलएलबी एक अच्छा ऑप्शन है, बीसीए है, आईटीआई है, बीबीए है और यूपीएससी है। ये सारे कोर्स की अपन चर्चा करी। जो भी बच्चा है अपना अपना कोर्स जो भी अपने के पास है, जैसे मान लो कोई ट्वेल्थ वाला बायो का है तो वो इधर देखे, COMMERCE वाला तो उधर देखे, सारे अपने कोर्स देख सकता है।